वैदिक ज्योतिष के अनुसार हीरा रत्न शुक्रवार ग्रह का प्रतिनिधित्व करता है। ये एक अत्यंत प्रभावशाली रत्न होता है और इसका बहुत छोटा आकार भी बाजार में काफी कीमत रखता है। ज्यादातर हीरा स्त्री वर्ग का पसंदीदा रत्न है और हो भी क्यों न, ज्योतिष के अनुसार शुक्रवार को भी सुंदरता और स्त्री वर्ग के साथ जोड़ा गया है, इसीलिए सीधे तौर पर हीरे का गहरा संबंध स्त्री वर्ग से स्थापित होता है। शुक्रवार ग्रह सुंदरता, वैभव और ऐश्वर्य तथा भोग विलास का ग्रह है। सुखी वैवाहिक जीवन के लिए भी शुक्रवार ग्रह का शुभ स्थिति में होना आवश्यक है और हीरे का संबंध सीधे तौर पर शुक्रवार से होने पर इन सभी प्रकार के सुख और वैभव की प्राप्ति हीरा धारण करने से होती है, क्योंकि हीरा धारण करने से हम शुक्रवार को बलि करते हैं, फलस्वरूप शुक्रवार हमें उससे जुड़े सभी वैभव और सुख प्रदान करता है। विवाह सुख की प्राप्ति के लिए हीरा अवश्य धारण करना चाहिए, क्योंकि इसके धारण करने से वर वधु के बीच मधुर संबंध स्थापित होता है और वे आजीवन वैवाहिक जीवन का सुख प्राप्त करते हैं। एक्सक्लेमेशन मार्क। स्त्री वर्ग से जुड़े व्यापारियों के लिए भी हीरा शुभ फलदायक होता है, जैसे आभूषण, कपड़े, साज सज्जा का सामान आदि। फ़िल्मी क्षेत्र अथवा टेलीविजन क्षेत्र से जुड़े लोगों को भी हीरा अवश्य धारण करना चाहिए, क्योंकि इन व्यवसायों में शुक्रवार ग्रह की बहुत बड़ी भूमिका होती है। शुक्रवार की शुभता को प्राप्त किए बिना फ़िल्मी क्षेत्र, टेलीविजन क्षेत्र और मॉडलिंग में सफलता प्राप्त करना नामुमकिन है। जिन जातकों की कुंडली में शुक्रवार ग्रह शुभ स्थिति में तथा शुभ प्रभाव दे रहा हो, उन्हें हीरा अवश्य धारण करना चाहिए। और यदि शुक्रवार की स्थिति ठीक न हो और शुक्रवार से जुड़े क्षेत्रों में परेशानियां उत्पन्न हो रही हो, तो शुक्रवार के उपायों द्वारा अपनी परेशानियों का हल करें। शुक्रवार रत्न हीरा धारण करने से पहले अनुभवी ज्योतिष की सलाह अवश्य लें, यथा शुभ होने की स्थिति में ये फायदा देने की बजाय नुकसान दे सकता है। हीरा रत्न धारण करने की विधि। यदि आप शुक्रवार देव का रत्न हीरा धारण करना चाहते हैं तो शून्य दशमलव पाँच शून्य से दो कैरेट तक के हीरे को चांदी या सोने की अंगूठी में जड़वाकर किसी भी शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को सूर्य उदय के पश्चात अंगूठी को दूध, गंगा जल, शक्कर और शहद के घोल में डाल दे। उसके बाद पांच अगरबत्ती शुक्रदेव के नाम जलाए और प्रार्थना करे कि हे शुक्रवार देव, मैं आपका आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए आपका प्रतिनिधि रत्न हीरा धारण कर रहा हूँ, कृपया करके मुझे आशीर्वाद प्रदान करें। तत्पश्चात अंगूठी को निकालकर ओम शं शुक्राय नमः का एक सौ आठ बारी जप करते हुए अंगूठी को अगरबत्ती के ऊपर से घुमाए। फिर मंत्र के पश्चात अंगूठी को लक्ष्मी जी के चरणों से लगाकर कनिष्ठिका या मध्यमा उंगली में धारण करे। हीरा अपना प्रभाव पच्चीस दिन में देना आरंभ कर देता है और लगभग सात वर्ष तक पूर्ण प्रभाव देता है, फिर निष्क्रिय हो जाता है। सात वर्ष के पश्चात पुनः नया हीरा धारण करे। अच्छे प्रभाव प्राप्त करने के लिए हीरे का रंग सफेद और कोई काला दाग नहीं होना चाहिए।